दोस्तों, मैं हूं dr musharraf husain और आपका एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल healthy health forever पे। मैं आज आपके सामने लेकर आया हूं ऐसी बेहतरीन जानकारी देखिए जिससे हर कोई इंसान दो चार होता है। हम बात करेंगे बुखार के टाइप्स के बारे में और जिनको आप पहचान सकते हैं उनके लक्षणों के आधार पर बिना किसी जांच के कैसे आप ये पता लगा सकते हैं ये किस तरीके का या कौन सा बुखार है। तो दोस्तों, मैं इसी तरह की हेल्थ इंफॉर्मेटिव जानकारी आपके सामने लेके आता हूं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, जैसे ही किसी को बुखार आता है फैमिली में, और खासतौर से हमारे बच्चों को जब बुखार आता है तो हमारे मन में कई सारे सवाल दौड़ने लगते हैं। लेकिन इसको मलेरिया तो नहीं हो गया, कहीं डेंगू तो नहीं हो गया, कहीं इसको निमोनिया हुआ है, कहीं किसी और तरीके का बुखार तो नहीं है, टाइफाइड तो नहीं है। इस तरह के जो सवाल हैं हमारे जहन में घूमते रहते हैं और हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो मैं आपको सिंपल इसको कर देता हूँ, आपको डॉक्टर के जाने से पहले ही आप अंदाज़ा लगा लेंगे कि ये किस तरीके का बुखार है, इवन किसी जांच के करे बगैर। तो अगर घर में देखिए आपको किसी को भी, बच्चे को बड़े को अगर बुखार आता है, बहुत तेज ठंड लगती है और कपकपी आने लगती है ऐसी, तो ये मान लिया जाए कि ये मलेरिया बुखार है, अनटिल ये प्रूव ना हो जाए कि कोई दूसरा बुखार तो नहीं है, या फिर यू टी आई हो सकता है जिसको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन कहते हैं। इसमें भी बहुत ठंड लग के बुखार आता है, कपकपी आती है, या फिर फाइलेरिया होता है। दूसरा, जो मलेरिया का बुखार है वो आफ्टरनून में कपकपी आती है उसकी, लेकिन अगर ये फाइलेरिया का बुखार है तो वो शाम के समय दिन छिपने के बाद इसकी कपकपी आती है। ये डिफरेंशिएशन दोनों बुखार में होता है। अब अगर यू टी आई है, मान लो किसी को यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, तो उसमें साथ में पॉसिबिलिटी होगी कि उसके पेशाब में जलन भी हो रही होगी। तो आप अंदाजा लगा लेंगे कि अगर इसको पेशाब में जलन भी और कपकपी के साथ बुखार आ रहा है तो इसको यू टी आई है। तीसरा, अगर आपको सिर्फ एक ही एपिसोड आया है, आपको एक बार ठंड लगी, बुखार चढ़ा, हाई बुखार आया, उसके बाद उतर गया, लेकिन आपको साथ में कुछ रेस्पिरेटरी सिम्टम्स की जैसे खांसी आ रही है, थोड़ा सांस लेने में दिक्कत है, तो ये न्यूमोकोकल निमोनिया की निशानी है। It means कि आपको निमोनिया होगा, बुखार कम हो जाएगा लेकिन आपकी खांसी बढ़ती चली जाएगी, जिसमें बाद में बलगम भी आने लगता है। चौथा, अचानक से अगर बुखार बहुत तेज चढ़ जाता है, आपको सर दर्द बहुत ज़्यादा होता है, आंखें घुमाने पे या आंखों के पीछे जो आंख के जो आई बॉल्स हैं इनके पीछे दर्द होता है, बैकएक होता है, तो ये माना जाता है कि आपको dengue बुखार है या वायरल बुखार है, जो जांच करने के बाद ही कंफर्म होता है कि ये डेंगू है, ये सिंपल वायरल बुखार है। इन दोनों के लक्षण करीब एक जैसे होते हैं। कई बार जैसे हेपेटाइटिस हो जाता है, वायरल हेपेटाइटिस बहुत ज़्यादा कॉमन है, तो वायरल हेपेटाइटिस में जनरली पहले बुखार आता है, बाद में उसको जॉन्डिस डेवलप होता है। लेकिन अगर ये दोनों चीज़ें एक साथ चलती रहे तो फिर हमें किसी तीसरे कारण को खोजना पड़ेगा। तो इस तरीके का बुखार जॉन्डिस में होता है। जॉन्डिस में पेशाब पीला होगा और स्किन का कलर भी पीला दिखने लगेगा। तो इस तरीके से आप पता लगा लेंगे कि ये जॉन्डिस का बुखार है या किसी और कारण से बुखार हो रहा है, या आपको हेपेटाइटिस है या कोई और कारण तो नहीं है।
उसके अलावा देखिए, अगर बुखार आता है जिसमें आपको सर्दी, जुकाम, खांसी और गले में भी दर्द है, तो ये माना जाता है कि वो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का बुखार है, यानी कि आपको फरेंजाइटिस हो सकता है, टॉन्सिलाइटिस हो सकता है, या सिंपली सर्दी जुकाम वायरल बुखार हो सकता है। तो इस तरीके से आप पहचान लेंगे कि ये आपको अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट वाला बुखार है। इसमें भी बहुत तेज बुखार होता है, सर्दी लग सकती है और बदन दर्द भी हो सकता है। अगर आपको लगातार बुखार रहता है करीब छः हफ्ते तक, लेकिन ये हल्का हल्का होता है बट शाम को बढ़ जाता है, तो ये इंडिकेशन होता है कि इसमें मरीज को ट्यूबरक्लोसिस होगी। तो ऐसे मरीजों को में भूख भी कम लगेगी, उनका वजन भी घटने लगेगा, तो उनको एक्सरे चेस्ट और उनकी बलगम की जांच जरूर करा लेनी चाहिए, ये कंफर्म करने के लिए कि कहीं उनको ट्यूबरक्लोसिस तो नहीं है। अगर ये नहीं है तो फिर कोई और कारण उसका ढूंढना चाहिए। उसी तरीके से जो टाइफाइड बुखार है, टाइफाइड बुखार में आपकी पल्स कम चलती है। जनरली जब बुखार तेज होता है तो आपकी पल्स उतना ही तेज चलती है, लेकिन टाइफाइड बुखार में थोड़ा उल्टा होता है कि जैसे जैसे आपका बुखार बढ़ता है पल्स उतनी तेजी से नहीं बढ़ती है। तो जनरली अगर किसी को एक सौ दो बुखार है तो उसकी पल्स एक सौ बीस होगी, लेकिन टाइफाइड में अगर किसी को एक सौ दो बुखार है तो हो सकता है वो पल्स हंड्रेड से नीचे ही हो। और लास्ट जो डेंगू खतरनाक होता है वो तब हो जाता है बुखार उतरने के बाद, क्योंकि जब बुखार उतरता है तब कैपिलरी लीकेज शुरू होता है और फिर मरीज को डेंगू शॉक सिंड्रोम जैसी बीमारी का खतरा भी लाहक हो सकता है। तो ये कुछ ऐसे साइंस और सिम्टम्स थे जिनके आधार पर आप खुद से पता लगा सकते हैं कि आपको किस टाइप का या कौन सा बुखार है। मुझे उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर लें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें। पहली बार अगर मुझे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you, धन्यवाद।